Hello student, welcome to my channel Swastik classes. आज हम लोग भारत में प्रथम पुरुष से संबंधित प्रश्न देखेंगे, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इससे संबंधित प्रश्न बहुत सारे एग्जामों में पूछे गए हैं। इसलिए स्टूडेंट, आप लोग इस वीडियो को पूरा और ध्यानपूर्वक जरूर देखिएगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इसमें जितने भी प्रश्न बताए गए हैं उन्हें चित्र के माध्यम से बताए गए हैं, ताकि आप लोग इस वीडियो को आसानी से और जल्दी से समझ सकें। तो आइए देखते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न पूछा गया है कि भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो इसका राइट आंसर है option number B, Lord William Bentinck, जिनका इमेज आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं। जी हाँ, लॉर्ड विलियम बेंटिक जो है वो भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न पूछ रहा है कि भारत का अंतिम गवर्नर जनरल एवं प्रथम वायसराय कौन था? तो देखिए इसका राइट आंसर है option number A, Lord Canning. जी हाँ, लॉर्ड कैनिंग जो हैं वो भारत के अंतिम गवर्नर जनरल थे और प्रथम वायसराय भी थे, जिनका इमेज आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में पूछा जा रहा है कि भारत के अंतिम वायसराय कौन थे? क्या पूछा जा रहा है कि भारत के अंतिम वायसराय कौन थे? तो देखिए स्टूडेंट, इसका राइट आंसर है option number B, Lord Mountbatten, जिनका इमेज आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं। जी हाँ, जो लॉर्ड माउंटबेटन थे वो भारत के अंतिम वायसराय थे। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये प्रश्न काफ़ी ज़्यादा एग्जाम्स में बार-बार पूछे गए हैं। पूछा जा रहा है कि भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? जहाँ तक हमें पता है कि इस क्वेश्चन का आंसर ज़्यादातर स्टूडेंट को पता होगा। देखिए इसका राइट आंसर है option number C, doctor Rajendra Prasad. जी हाँ, भारत के जो प्रथम राष्ट्रपति थे वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे, जिनका इमेज यहाँ पर बना हुआ है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। अगले प्रश्न में पूछा जा रहा है कि नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे, जिसका इमेज से ही स्पष्ट है ये कौन थे। देखिए नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय जो हैं ये रविंद्रनाथ टैगोर हैं और इनका राइट आंसर मतलब होगा ऑप्शन नंबर ए, और इन्होंने ही हमारा राष्ट्रगान गाया था। तो कहने का मतलब यही है कि नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले जो प्रथम भारतीय थे वो थे रविंद्रनाथ टैगोर जी थे। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए अगले प्रश्न पूछ रहा है कि भारत रत्न पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे। ऑप्शन नंबर ए में दिया है अबुल कलाम आज़ाद, बी में दिया गया हॉकिंस, सी में दिया गया है दादा भाई नौरोजी और डी में दिया गया है डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। जैसा कि फोटो से ही स्पष्ट है कि भारत रत्न प्राप्त करने वाले जो प्रथम भारतीय थे वो कौन थे, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी, जिसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पूछ रहा है कि भारत का प्रथम चुनाव आयुक्त कौन था? तो इसका राइट आंसर है option number A Sukumar Sen. ठीक है, कहने का मतलब है कि सुकुमार सेन जी थे वो भारत के प्रथम चुनाव आयुक्त थे, जिनका इमेज आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं। ठीक है, आइए अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न पूछा जा रहा है कि भारत के प्रथम नोबेल पुरस्कार विजेता वैज्ञानिक कौन थे? क्या पूछा जा रहा है कि भारत के प्रथम नोबेल पुरस्कार विजेता वैज्ञानिक कौन थे? तो इसका राइट आंसर है option number B C V Raman, जिनका इमेज आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं। जी हाँ, सी वी रमन जी जो थे उनको भौतिकी के क्षेत्र में भारत के प्रथम नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। ठीक है, आइए अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न है कि भारत का प्रथम वायुसेना अध्यक्ष कौन था? तो स्टूडेंट इसका राइट आंसर है option number C air marshal S Mukherjee. ठीक है, एयर मार्शल एस मुखर्जी जो हैं वो भारत के प्रथम वायुसेना अध्यक्ष थे, जिनका इमेज आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं। आइए अब आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। आखिरी प्रश्न है कि गोल्डन ग्लोब अवार्ड जीतने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो देखिए गोल्डन ग्लोब अवार्ड जीतने वाले प्रथम भारतीय जो थे वो थे ए आर रहमान जी, जिनका इमेज आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं। और आप लोगों को पता है कि ये पहले के क्या थे, सिंगर थे। ठीक है, ये बहुत ही बड़े सिंगर थे। ठीक, तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग को इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन बताए गए हैं वो आप लोग को अच्छे तरीके से समझ में आए होंगे। फ्रेंड्स अगर वीडियो आप लोग को अच्छा लगे तो आप लोग शेयर कीजिए, लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए इतना ही। Thank you very much.